दोस्तो आजम जानेंगे कैसे प्राणी के बारे में जो अपने अनुकी गुद्रती ताकत से पुरी दुनिया में पचाना जाता है तो दोस्तो आजम जानेंगे इलेक्ट्रिक इल के बारे में इलेक्ट्रिक इल जो जादातर साउथ अमेरिका के एमेजॉन और उरिनो को रिवर के आपर पाये जाता है और इलेक्ट्रिक इल एक मासा हरी प्राणी है जो सिफ मास का ही सेवन करते हैं और इलेक्ट्रिक इल जादातर फिश बर्ट्स और स्मॉल मैमल्स को कुंजूम करते हैं और जंगलों में इलेक्ट्रिक इल का शिकर जायतर इंसान करते हैं और वेग्यानिकों के अनुसार इलेक्टरिक इल की देखने की शक्ति बड़ी ही कमजोर है और इलेक्टरिक इल पानी के इंदे तकरीबन 10 मिनिट तक रह सकती है और इलेक्टरिक इल को एक नॉक्टरलन अनिमल माना गया है मतलब वह प्राणी जो रात को सक्रिया रहता है और दिन में सोता है और इलेक्टरिक इल को एक सॉलिटरी अनिमल भी माना गया है मतलब वह प्राणी जो अपना जीवन जाहतर अकले ही बिताना पसंद करता है फीमेल इलक्तरिक जो एक समय पर तक्रीबन सत्रा हजार से भी ज़़ादा अंडय RDYA seni और कई के शरीर में सनकुद से ग्यक्रिद के इलेक्ट्रो साइट कहते हैं जो 600 वॉल्ट की electricity प्रड्यूस करते हैं और electricity प्रड्यूस करने के लिए इलेक्टरिकिल के 80% और्गन वर्क करते हैं वेग्यानिकों के अनुसार इलेक्टरिकिल के लंबाई तकरिबन 8 फीट से भी अधिक हो सकती है और वेट तकरिबन 20 किलोग्राम का हो सकता है और जंगलों में इलेक्टरिकिल तकरिबन 15 साल तक जी सकते हैं लेकिन अगर कैप्टिविटी में रखा जाए तो वह 25 साल से भी अधिक जी सकते हैं दोस्तों इस वीडियो को समय देने के लिए धन्यवाद अगर आप इसी तरह से एनिमल्स के बारे में जानकारी प्राप्ट करना चाहते हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीचे इससे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके क्योंकि हम इसी तरह से अनिमर्स के बारे में जानकर देते रहते हैं और यह वीडिया को कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखके बताएं येस फ्रेंड्स थैंक्स फर वाचिंग दी वीडियो